नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत anvira education के इस youtube channel पर, और मैं संपत लेड़ आप सभी को राजस्थान कंप्यूटर शिक्षक भर्ती की तैयारी करवा रहा हूं, जिसके अंडर आपके जो ए पार्ट के अंदर आपके राजस्थान के जो current affairs है वो आपको डेली हर रोज रात आठ बजे जो है देखने को मिलते हैं। और आज हम जो है 1 नवंबर 2021 के जो इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन है वो इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप डेली इन क्लासेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो सबसे पहला काम करें कि आप हमारे चैनल को Subscribe कर दें और साइड में जो बेल आइकॉन आ रहा है उसको भी ऑन कर लीजिए, जिससे मेरी क्लास अपलोड होते ही उसकी सूचना तुरंत आपके अपने डिवाइस पर मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं। तो आज के current affairs का पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर लेके आ रहा हूं भाई। पहला प्रश्न है, हाल ही में राजस्थान में मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के तहत बेरोजगारी भत्ते के लिए इंटर्नशिप योजना की शुरुआत कब से होगी? प्रश्न को वापस दोहरा रहा हूं, हाल ही में राजस्थान में मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के तहत बेरोजगारी भत्ते के लिए इंटर्नशिप योजना कब से शुरू होगी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके जनवरी 2022। इसकी फिक्स डेट है आपकी 1 जनवरी 2022, लेकिन इसमें माह अगर आपको पूछा जाए तो आप बता सकते हैं एक सॉरी जनवरी 2022। ठीक है, अब देखिएगा यहां पर राजस्थान में मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के तहत बेरोजगार भत्ता लेने वाले युवाओं को अब सरकारी दफ्तरों में प्रतिदिन चार घंटे काम करना होगा। प्रदेश में यह काम इंटर्नशिप के तौर पर काम करना होगा। प्रदेश में यह योजना 1 जनवरी 2022 से लागू होगी। इसके लिए राजस्थान स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के तीन माह का कोर्स भी उनको करना होगा। वर्तमान में बेरोजगार युवाओं को राजस्थान सरकार घर बैठे बेरोजगारी भत्ता दे रही है। बेरोजगारी पुरुषों को बेरोजगार पुरुषों को चार हजार रुपए और बेरोजगार महिलाओं को पैंतालीस सौ रुपए भत्ता दिया जा रहा है। इसके साथ ही मैंने आज जो है चैनल के ऊपर एक वीडियो और अपलोड किया था कि जो भी बेरोजगारी भत्ते के अंतर्गत जो ये काम करेंगे तो उनको जो है सरकारी कैप और टी शर्ट उनको पहनना पड़ेगा, सरकारी कैप और टी शर्ट पहनना पड़ेगा, जिससे वे अलग से पहचाने जा सकें कि भाई ये इंटर्नशिप के तौर पर इन स्कूलों में काम कर रहे हैं। ये पहला प्रश्न यहाँ पर क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो चुका है, ठीक है। हाल ही में जयपुर में विद्युत वितरण निगम के प्रथम कंप्यूटर गैस इंसुलेटेड आधारित तैंतीस बटा ग्यारह केवी स्टे, सब स्टेशन का लोकार्पण किसने किया है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा डॉक्टर बी डी कला ने। हाल ही में जयपुर में विद्युत वितरण निगमों के प्रथम कंप्यूटर गैस इंसुलेटेड आधारित तैंतीस बटा ग्यारह केवी सब स्टेशन का लोकार्पण जो है डॉक्टर बी डी कला के द्वारा किया गया है। देखिए यह सब स्टेशन के बनने इस सब स्टेशन के बनने से जो है बिजली सीजत में कमी आने से प्रतिवर्ष एक करोड़ रुपए की बिजली की बचत होगी। इस सब स्टेशन के निर्माण की अनुमानित लागत जो है आठ करोड़ रुपए आई है। कितनी आई है? आठ करोड़ रुपए आई है, और इससे जो है एक करोड़ रुपए की प्रतिवर्ष जो है बिजली की बचत होने वाली है।
तीसरा प्रश्न है, हाल ही में राजस्थान में कार्यरत किस कंपनी के हेड सीएसआर अनुपम निधि ने सीएसआर लीडरशिप अवार्ड जीता है? हाल ही में राजस्थान में कार्यरत किस कंपनी के हेड सीएसआर अनुपम निधि ने सीएसआर लीडरशिप अवार्ड जीता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा हिंदुस्तान जिंक। चौथा प्रश्न है आपका चौथा, हाल ही में राजस्थान सरकार द्वारा कितने नवीन पशु चिकित्सा उपकेंद्र उपकेंद्र खोलने की मंजूरी प्रदान की गई है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके तीस नवीन जो है उपकेंद्र खोलने की मंजूरी प्रदान की गई। अब यहाँ पर देखिए इसके बारे में कि राजस्थान सरकार ने प्रदेश में पशु चिकित्सा संस्था विहीन ग्राम पंचायतों में तीस नवीन पशु चिकित्सा उपकेंद्र खोलने एवं तैंतालीस पशु चिकित्सा उपकेंद्रों को पशु चिकित्सालय में क्रमोन्नत करने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। ठीक है, जारी कर दी है। पशुपालन मंत्री लालचंद्र लालचंद कटारिया ने बताया कि बजट घोषणा की अनुपालना में विभिन्न जिलों में 30 नवीन पशु चिकित्सा उपकेंद्र खोलने एवं तैंतालीस पशु चिकित्सा उपकेंद्रों को पशु चिकित्सालय में करुण जो है कन्वर्ट करने की जो है आपकी स्वीकृति जारी कर दी है। ठीक है ना, क्रमोन्नत करने की जो है आपके स्वीकृति जो है वो जारी कर दी गई है। तो ये आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। आगे देखिए पांचवा प्रश्न है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एचपीसीएल रिफाइनरी लिमिटेड के कितने के लिए कितने करोड़ रुपए के अतिरिक्त बजट प्रावधान को स्वीकृति प्रदान की है? प्रश्न को वापस सुनिए, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एचपीसीएल रिफाइनरी लिमिटेड के लिए कितने करोड़ रुपए के अतिरिक्त बजट प्रावधान को स्वीकृति प्रदान की है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके 150 करोड़ रुपए। कितने भाई? 150 करोड़ रुपए की जो है स्वीकृति प्रदान की है। देखिए यहाँ पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इस मंजूरी से राजस्थान रिफाइनरी के कार्य को गति मिले मिलेगी और यह प्रोजेक्ट समय पर पूरा हो सकेगा। राजस्थान के विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण इस परियोजना को मुख्यमंत्री स्वयं इस कार्य की देखरेख कर रहे हैं, यानी ये कार्य फास्टली और अच्छा हो इसके लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत खुद जो है इन कार्यों की देखरेख भी कर रहे हैं। आगे देखिए प्रश्न संख्या छह है, हाल ही में राजस्थान के किस व्यक्ति को भूमि संरक्षण का दुनिया का सर्वोच्च पुरस्कार लैंड फॉर लाइफ अवार्ड से नवाजा गया है? प्रश्न को वापस सुनिएगा, हाल ही में राजस्थान के किस व्यक्ति को भूमि संरक्षण का दुनिया का सर्वोच्च पुरस्कार लैंड फॉर लाइफ अवार्ड से नवाजा गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके प्रोफेसर श्याम सुंदर जानी। सातवां प्रश्न है, हाल ही में सहकारिता मंत्री उदयलाल अंजना ने किन किसके द्वारा लिखित राजस्थान को कोऑपरेटिव राजस्थान कोऑपरेटिव कोड पुस्तक का विमोचन किया है? राजस्थान कोऑपरेटिव पुस्तक का जो है विमोचन किया, तो ये उत्तर आपका होगा, इसका उत्तर होगा डॉक्टर लीला पुरुषोत्तम शर्मा। देखिए यहां पर इसके बारे में, इस पुस्तक को लेकर राजस्थान सहकारिता सेवा के संयुक्त रजिस्ट्रार पद से सेवानिवृत्त अधिकारी डॉक्टर इस पुस्तक के जो लेखक हैं, ठीक है, तो वे कौन है आपके? डॉक्टर लीला पुरुषोत्तम शर्मा, ये जो है आपके संयुक्त रजिस्ट्रार पद से सेवानिवृत्त अधिकारी हैं।
आगे देखिए आठवां प्रश्न है, हाल ही में टोक्यो पैरालंपिक में 5 सितंबर को जयपुर के बैडमिंटन खिलाड़ी कृष्णा नागर ने किस कैटेगरी में स्वर्ण पदक जीता है, गोल्ड मेडल जीता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके एस एच सिक्स वाली जो कैटेगरी है उसके अंदर जो है इन्होंने गोल्ड मेडल जो है जीता है। देखिए यहाँ पर उल्लेखनीय है कि S S S H six category में हुए रोमांचक मुकाबले में कृष्णा ने हांगकांग के चू मान केई को करारी शिकस्त देकर गोल्ड मेडल जीता है। कृष्णा नागर राजस्थान के दूसरे ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता है। इससे पहले शूटिंग में अवनी लेखरा आने अवनी लेखरा ने जो है अवनी लेखरा ने जो है गोल्ड मेडल जीता था। आगे देखिए नौवां प्रश्न है, हाल ही में अप्पू के नाम से प्रसिद्ध किस कन्नड़ अभिनेता का निधन हुआ है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके पुनीत राजकुमार का। किसका? पुनीत राजकुमार का निधन हुआ है। और लास्ट दसवां प्रश्न है, इसके बाद आपको जो क्वेश्चन आ रहे हैं उनका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। हाल ही में भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके 31 अक्टूबर को हर वर्ष जो है आपके 31 अक्टूबर को हर वर्ष जो है राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। यह दिन भारत के पहले उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती का प्रतीक है। इस साल सरदार वल्लभ भाई पटेल की 145वीं जयंती है और सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म जो है 31 अक्टूबर 1875 को गुजरात के नडियाद जिले में हुआ था। तो यहाँ पर साथियों हमारे आज के current affairs के क्वेश्चंस की जो सीरीज है वो समाप्त होती है और अब आपके सामने जो है कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। सभी को जो है इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है भाई। हाल ही में राजस्थान सरकार द्वारा कितने नवीन पशु चिकित्सा उपकेंद्र खोलने की मंजूरी प्रदान की गई है? दूसरा प्रश्न है, हाल ही में अप्पू के नाम से प्रसिद्ध किस कन्नड़ अभिनेता का निधन हुआ है? इन प्रश्नों का जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल के साथ अगर आप पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको यहाँ पर IT विभाग की समस्त परीक्षाओं की तैयारी जो है बिल्कुल मुफ्त में करवाई जा रही है। साथ में उसके हैंड रिटन नोट्स भी आपको बिल्कुल फ्री में दिए जा रहे हैं। तो आज ही हमारे चैनल के साथ जुड़ें। जय हिंद, जय भारत।